अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे आपकी क्लास फोर्थ की व्याकरण वाटिका की किताब से पार्ट नंबर ग्यारह, अपठित गद्यांश। इससे पहले के जो पार्ट है वो मैं अब आपको बाद में कराऊँगी, लेकिन पहले हम हमारा जो हाफ ईयरली का कोर्स है वो क्लियर करते हैं। अपठित गद्यांश ये क्या है? आपके एग्जाम में ऐसे एक पैराग्राफ आता है, लिखा हुआ आता है वो आपके पास, और नीचे उससे ही रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपसे किए जाते हैं। उन क्वेश्चन के आंसर आपको उसी पैराग्राफ के अंदर लिखे हुए होते हैं। आपको बस क्या करना होता है, इस पैराग्राफ को अच्छे से ध्यान से पढ़ना होता है और फिर नीचे क्वेश्चन पढ़ करके उनके आंसर हमें ऊपर से वहां पे देखने होते हैं। जैसे ये एक आपको सोल्व करके दिया हुआ है और एक ये नीचे मैंने आपके लिए सोल्व किया है, तो मैं आपको ये नीचे वाला पढ़ के बता रही हूँ। <coughs> साइकिल बहुत ही सस्ती सवारी है। मोटर कारों की तरह इसे पेट्रोल, डीजल <clears throat> या सीएनजी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। कई पशुओं की तरह इसे दाना भी नहीं चाहिए। पैडल घुमाने मात्र से यह दौड़ लगाती है। कैसी भी सड़क हो, कच्ची या पक्की, ये फर्राटे से चलती है। इससे वायु प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण भी नहीं होता। छोटे बच्चों को तो ये विशेष प्रिय है। आजकल बाजार में साइकिलों के एक से बढ़कर एक मॉडल उपलब्ध हैं। ये अगर हम लोग इसे अच्छे से ध्यान से पढ़ लेंगे तो अब आप देखिए मैंने इसे पढ़ लिया है। अब मैं नीचे क्वेश्चन पढ़ने जा रही हूँ। <coughs> साइकिल कैसी सवारी है, इसका आंसर हमें इसी पैराग्राफ में मिल गया। ये रहा, साइकिल बहुत ही सस्ती सवारी है, है ना। देखिए मैंने इसको यहाँ नीचे लिख दिया है, साइकिल बहुत ही सस्ती सवारी है। फिर दूसरा प्रश्न है, मोटर कारों की तरह साइकिल को क्या नहीं चाहिए? ये रहा इसका आंसर। देखिए, मोटर कारों की तरह इसे पेट्रोल, डीजल या सीएनजी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आ गया इसका आंसर। <coughs> फिर ये मैंने यहाँ पर लिख दिया है। फिर थर्ड है, साइकिल से क्या नहीं होता? ये रहा इसका आंसर, इससे वायु प्रदूषण या ध्वनि ध्वनि प्रदूषण भी नहीं होता। फिर साइकिल किन्हें विशेष प्रिय है? छोटे बच्चों को। आजकल बाजार में साइकिलों के कैसे मॉडल उपलब्ध हैं? आजकल बाजार में साइकिलों के एक से बढ़कर एक मॉडल उपलब्ध हैं। सभी आंसर हमें ऊपर के पैराग्राफ से मिल गए हैं। ठीक है, बहुत इजी है, आप मार्क्स इससे अच्छे स्कोर कर सकते हैं। <clears throat> फिर देखिए सेकंड पैराग्राफ में मैंने आपको आसानी करने के लिए इसमें निशान लगा दिए हैं आपके आंसर के, ये आपको खुद फिल करना है। ठीक है, और ये ये वाला पैराग्राफ भी आपको खुद फिल करना है। सारे निशान मैंने आपके लिए यहाँ पर लगा के रखे हैं। अब आपको करना क्या है, इन पैराग्राफ को अच्छे से ध्यान से पढ़ना है, इन गद्यांश को अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद इनके नीचे जो प्रश्न लिखे हैं उन्हें पढ़ करके ऊपर से ही उनके आंसर, वो तो मैंने मैंने तो आपके लिए लगा कर ही रखे हैं और आपको भी कोशिश करनी है कि आप भी उसे देखो और समझो। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।